मुंबई का मशहूर दावतों वाला लजीज दालचा यानी दाल गोश्त, जिसे सर्व किया जाता है जीरा राइस बघारे चावलों के साथ। वाव। अस्सलामुअलैकुम, welcome to ZaykaWithRuby। आज मैं आपके साथ दावतों में बनने वाली दालचा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बहुत ही जायकेदार होता है और इसे हम घर पर ही बिल्कुल उसी टेस्ट के साथ बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। ये देखने में तो लाजवाब दिख ही रहा है और इसका टेस्ट भी बिल्कुल दावतों वाले दालचा की तरह ही आता है। रेसिपी शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दालचा की टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी अगर पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने प्यारों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं दालचा बनाना। ये हाफ के जी आधा किलो मटन है, इसे मैंने विद बोन यानी हड्डियों के साथ लिया है। इसे मैंने बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है। अब ये बनने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसमें ऐड करने के लिए मैंने कुछ मसाले लिए हैं। वन टीस्पून नमक है, वन टीस्पून ही मैंने रेड चिली पाउडर लिया है, वन टीस्पून धनिया पाउडर है, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर है और तीन तीखी वाली हरी मिर्चें। आप मिर्च प्लीज़ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। ये साबुत गरम मसाला है, इसमें दो तेज पत्ते हैं, दालचीनी की लकड़ी है, दस बारह काली मिर्चें हैं, चार पाँच लौंग है, एक बड़ी इलायची है, दो छोटी इलायची है और जीरा है। ये मैंने टू टेबल स्पून भर के जिंजर गार्लिक का पेस्ट लिया है और ये मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है जिसे मैंने इस तरह से स्लाइस कट कर लिया है और साथ ही ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर थे जिसे मैंने इस तरह से रफली चॉप कर लिया है। मटन तैयार करने के लिए सबसे पहले एक प्रेशर कुकर लेंगे और उसमें एक सर्विंग स्पून भर के ऑयल का ऐड करेंगे और इसे हाई फ्लेम पर गर्म होने देंगे। ऑयल के गर्म होते ही इसमें साबुत गरम मसाला ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से चटकने देंगे। साबुत मसाले अच्छे से चटक गए हैं। इसी स्टेज पर स्लाइस कट किया हुआ प्याज ऐड कर देंगे और इसे भी हल्का सा स्टिर करते हुए फ्राई कर लेंगे। प्याज भी हल्का सा फ्राई हो गया है तो इसी पॉइंट पर हम मटन को ऐड करेंगे। आप इसे सेम इसी मेथड से बड़े के गोश्त के साथ भी बना सकते हैं। अब मटन को भी हल्का सा प्याज के साथ तल लेंगे। गोश्त हल्का सा तल गया है तो इस पॉइंट पर इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे कि जिंजर गार्लिक का कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो जाए। अब इसी पॉइंट पर मैंने जो मसाले लिए थे इन्हें भी यहाँ पर ऐड कर देंगे और इसके साथ ही रफली चॉप टमाटर भी ऐड कर देंगे। इन्हें भी मिक्स करते हुए हाई फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे, जिससे कि ये सभी चीज़ें हल्की सी भून जाएं। इस स्टेज पर हम इसमें बिल्कुल थोड़ा सा यानी कि आधा कप जितना पानी ऐड करेंगे। अब इसे हल्का सा मिक्स कर देंगे और प्रेशर कुकर की लिड लगाकर इसे 75% तक कुक कर लेंगे।
क्योंकि इस पॉइंट पर हमें इसे टोटली कुक नहीं करना है, इसे हम आगे भी पकाएंगे। अब इसमें हाई फ्लेम पर एक प्रेशर ले लेंगे, उसके बाद गैस के फ्लेम को लो कर देंगे और इसे लो फ्लेम पर ही पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे। जब तक मटन हमारा यहाँ पर कुक हो रहा है तो हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। और ये मैंने 100 ग्राम तुअर और 100 ग्राम मसूर की दाल ली थी, जिसे मैंने बहुत अच्छे से वॉश करके इन्हें आधा घंटे के लिए भिगा के रख दिया था। अब मैंने इनका पानी निकाल दिया है। ये देखिए बहुत अच्छे से फूल गई हैं, अपनी क्वांटिटी की डबल हो गई हैं। मैंने इसमें तुअर और मसूर की दाल ली है। आप इसमें चने की दाल भी मिला सकते हैं या फिर आप इसे सिर्फ तुअर की दाल के साथ भी बना सकते हैं। और ये मैंने इस दाल में ऐड करने के लिए हाफ टी स्पून नमक लिया है, वन फोर टी स्पून हल्दी ली है। तो अब हम दाल को फटाफट से प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये देखिए मैं यहाँ पर दाल को प्रेशर कुकर में ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ ही हम इसमें 200 ml यानी दाल की क्वांटिटी के बराबर पानी ऐड कर देंगे, नमक और हल्दी भी ऐड कर देंगे। अब इसकी लिड लगा देंगे और इसमें हाई फ्लेम पर दो प्रेशर लेंगे, फिर गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। दाल का प्रेशर नेचुरली रिलीज हो गया है तो अब इसे ओपन कर लेंगे। दाल इसमें काफ़ी अच्छे से गल गई है तो अब एक चम्मच की मदद से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी कि बहुत अच्छे से घोट लेंगे। दाल काफ़ी अच्छे से घुट गई है। इस पॉइंट पर इसमें एक गिलास गर्म पानी ऐड करेंगे। आप भी प्लीज़ गर्म पानी ही ऐड कीजिएगा, इससे दाल एकदम सॉफ्ट रहती है, टाइट नहीं होती है। इसे पानी के साथ भी अच्छे से मिक्स करके एक तरफ रख देंगे और चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। मटन का भी प्रेशर नेचुरली रिलीज हो गया है तो अब इसे भी ओपन कर लेंगे। तो ये देखिए, ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है, लेकिन अभी ये 75% ही कुक हुआ है। मटन अभी इसमें पूरी तरह से गला नहीं है क्योंकि हमें इसे आगे भी पकाना है। इसके लिए एक बड़ा पतीला लेंगे और उसमें मटन को शिफ्ट कर देंगे, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, और इसे मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। जब तक ये पक रहा है तो हम चलते हैं लौकी की तरफ। ये मैंने 500 ग्राम यानी 500 ग्राम की लौकी ली है। इसे हम सबसे पहले पील कर लेंगे और इसे पील करने के बाद फिर से अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसे अपनी पसंद के मुताबिक बड़ा या छोटा कैसा भी कट कर लेंगे। मैं इन्हें इस तरह के बड़े-बड़े पीसेस में कट कर रही हूँ और सारे ऐसे ही कट कर लूँगी। अब इस लौकी के सारे कटे हुए टुकड़ों को इस मटन के सालन में ऐड कर देंगे, जिसे मैंने मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए रख रखा था। इस तरह से मटन के साथ पकाने पर लौकी का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसे अलग से पकाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। ये मटन के साथ ही बहुत अच्छे से गल जाएगी। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करेंगे। इसे मीडियम फ्लेम पर लिड लगाकर 10 मिनट के लिए कुक कर लेंगे, जिससे कि लौकी और मटन अच्छे से टेंडर हो जाएं। 10 मिनट हो गए हैं तो अब इसे ओपन कर लेंगे। वाह, लौकी और मटन दोनों ही इसमें अच्छे से टेंडर हो गए हैं। अब इसका पानी खुश्क होने तक इसे हाई फ्लेम पर भून लेंगे। तो ये देखिए, इसका पानी भी खुश्क हो गया है, ऑयल भी सरफेस पे आ गया है। तो इस पॉइंट पर इसमें बॉईल करी हुई दाल ऐड कर देंगे और इसे हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे।
ये मुझे काफ़ी थिक लग रही है तो दाल के कुकर से ही इसमें दो गिलास जितना पानी ऐड कर देंगे। आप पानी अपने हिसाब से डालिएगा, जैसी कंसिस्टेंसी आपको पसंद है। अब ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है, मैं इसे इतना ही पतला बनाऊंगी। अब इसमें हाई फ्लेम पर एक बॉयल ले लेंगे, जिससे कि पानी भी इसमें अच्छे से पक जाए। अब इसमें बॉयल आना भी शुरू हो गया है तो इस पॉइंट पर इसमें हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड कर देंगे। और इसी के साथ ही इसके फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए मैंने टू टेबल स्पून इमली का पानी लिया है, इसे भी ऐड कर देंगे। और ये मैंने वन टेबल स्पून मीट मसाला लिया है, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, इसे भी ऐड कर देंगे। इससे Dalcha का टेस्ट बहुत ही शानदार आता है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब गैस के फ्लेम को लो कर देंगे। लो फ्लेम पर पकते हुए Dalcha का कलर बहुत ही अच्छा आ गया है। इस पॉइंट पर इसमें बारीक कट किया हुआ हरा धनिया भी ऐड कर देंगे। धनिया को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे और चलते हैं इसका तड़का तैयार करने की तरफ। तड़के के लिए एक छोटे से पैन में टू टेबल स्पून ऑयल ऐड करके इसे गर्म होने देंगे। ऑयल के गर्म होते ही इसमें फ्रेश करी पत्ते ऐड कर देंगे। इसके साथ ही एक छोटे साइज का स्लाइस कट किया हुआ प्याज ऐड करेंगे और इसे चम्मच से अच्छे से चला लेंगे। प्याज के बाद इसमें चार से पांच साबुत लाल मिर्चें ऐड करेंगे और इसके साथ ही बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर देंगे और इन्हें हाई फ्लेम पर अच्छे से सुनहरा कर लेंगे, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। प्याज लाइट ब्राउन हो गई है। इस पॉइंट पर इसमें हाफ टी स्पून लाल मिर्चों का पाउडर ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से हिला लेंगे, जिससे कि लाल मिर्चों की वजह से तड़के का बहुत ही अच्छा कलर आ जाए। अब इस तैयार किए हुए तड़के को Dalcha के ऊपर पोर कर देंगे। Dalcha की बहुत ही बेहतरीन सी खुशबू आ रही है, माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा बना है। अब गैस के फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। फाइनली मैंने इसे एक सर्विंग बोल में निकाल लिया है। देखने में कितना शानदार लग रहा है। लौकी भी इसमें दूर से नजर आ रही है, कुछ भी इसमें घुला नहीं है। और मैंने इसे सर्व किया है बघारे चावल यानी ज़ीरा राइस के साथ, क्योंकि दावतों में इसी तरह से इसे ज़ीरा राइस के साथ सर्व किया जाता है और इसका टेस्ट बहुत ही लजीज होता है। आप मेरी इस Dalcha की रेसिपी को एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये दावतों वाली Dalcha बनाने की रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको Dalcha की रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आई हो तो please like, comment, share and subscribe to my channel. तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।